मुझा जनाबे नदीन अफसर चांद साब को दिल्की आगरें उसे बात पेश करते हैं मैं अधेरों को उजाने की तमना दूगा, मैं फिजाओं में बहारों कर चलर दिल्की आगरें इसकुरा समंगु सुर्चियर के खालेक जनाब अस्वर अच्छर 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 मेरे पहले बनाबाद, चन्द उस्पेटरियों के पाकिसान में कोई का सतार हो, और खुड़ किसे ज्देस मेरे होग Swodret की है, दल बद़ च्छर अजनाब आपलाद मेरे षाख बे सुन में धर्दमे desde, में मेरे खिद्मत की है, अस्वर अली दवस्र फिजाओं मैंने लिखा के वो औरत में बहुत एत्राम करते हैं, पेटी, माँ, बहन बीवी, भर भूख के लिश्टे के उताबे, अस्वर अली तबस्थम में लाला मुच्छु भाला इश्टी किया है, और उन्हम में उस्था अलीश्ट से बादी ले गया, तबस्थम साथ कुल खैस पर मैंने क्या इहजाज करना है, और खौब उक्षे करता हूं जाए बच्चे हैं, जो शायरी में उनके कमाले ठान का इधार हैं, उनके इशार में हर सूप उनके जारते खौब लिखरे नजर आते हैं, जबाने दिल से चुपा एक पीना तुप बिरा, मैं ढून ढून के लाया अरामते क्या क्या हैं, एक खत जिरा धिया हूं उनके करते चुपा दिया है। इस दिन के उजड़ने के आसार तो देखो, मुझे लिकीन है कि उनकी नसर की दरावज की शायरी हाथे वक्तों में आहम मुकावों मुक्ता की नाभी दरावाज पायती है। बहुत दरावज सहदर, असके रभी दरावज सम्ट एक हसार शायर है। वो अपनी किताबों के नाम भी ऐसे रखते हैं, मैंने क्या अथिजार करना है। वो इस तरीके से अपनी आवाज को मुलत करें। कि उनके पास वो वसाईल ही हैं जिसकी विज़त से वो अपनी अन्फाव को बियान कर सकें। जा को गहते हैं लगे हैं ख़दाओं के हर सवर्देरें, हैं मुश्तल यहां बुर्दरों के बसे रहें। यह क्यों मैंनी हैं, यह क्यों में रुकी हैं। पाकिसान की मुफसलों उनिवस्टियों में, उनके मुफसलों पहली हो पर उन पी जो नसर निगारी हैं, की कालम नगारी हैं की शायरी, और यह वो शुक्सियत जिन की वज़ा से चार तार्मिल्मों को उर्दू दौन वानवादर में एंसल के डिगरी मिली है, मैं आज की इस करता हूँ, और मैं अमीद करता हूँ, कि वो आइंदा भी कलमों के तामस के साथ, अपना राप्ता, अपना राप्ता इसी तरह जोड़े रखेंगे, जिसकर अब तक उन्होंने अपनी सारी बिंदगी, कलम के साथ देते हैं, खाब कटे करता हूँ, असर पे, साभी किताब क कि अंदर की हकीते ही हैं, जो वो कहते तो खाब हैं, जो को मुं समझते हैं, कि ये ऐसासा अज़वाद एक शायरी में ब्यान किया जाए हैं, मैंने एक बार भी हमारे ख़ाद बेश करता हूँ, और ये लंभी सेथ वाज़शनी जिरी नज़वाद हैं, और शुवाद हैं, इंका दिन्दा, हर शुवाद ए सुबफ्ण में, है नाम इंका दिन्दा, हर दर्द की दवाद एं, हसगर अली तुवस. हर दर्द की दुआ हैं अस्गर अली तुबस्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स्ट्स् कितनी दहाईयों से ये शेर कह रहे हैं किस किस का आइना है असगर अली तुबसंग हम शकल इनका कोई अब तर कहीं नहीं है हम शकल इनका कोई अब तर कहीं नहीं है क्या मर्दे इंतहा है असगर अली तुबसंग क्या मर्दे इंतहा है असगर अली तुबसंग है इंतहाई मुश्कल जो काम का रहे है है इंतहाई मुश्कल जो काम का रहे है क्या इश्गे दूसरा है अस्गर अली तुबस्टम रखते हैं एक तसलसल खाबों के दर्मिया में तस्वीर बावफा है अस्गर अली तुबस्टम पीरो जवां से इंका है इश्ग अब भी जाई क्या श्ग्स मरवफा है अस्गर अली तुबस्टम क्या श्ग्स मरवफा है अस्गर अली तुबस्टम रखते नहीं है दिल में बेश्ग कोई तुमना किस दर्जा पासा है अस्गर अली तुबस्टम रखते नहीं है दिल में बेश्ग कोई तुमना किस दरजा पार्सा हैं तुराना नहीं है। चंद माँ पहले सरे रामु से मुलाकात हुई। पहली मुलाकात में ही तुबस्ण साहब ने अपनी मिलंसार तबियत, मुहबत, दीमे लहती और साथ़ी से अपना गर्वीदा बना लिया। बात अब आपका अकलाम सुनने और पढ़ने के मुहाकिवी मुझे सराए। उनकी शायरी, उनकी तुबियत, निजाज और शक्सियत का प्रतौग है। जिनाबर असकर अली तुबस्ण साहब ज्यादातार और गुजबान में तबादमाई करते हैं। आपने तकरीबर हर सिंद में तबादमाई की है, जिसमें हम्द, नावत, नजग, घज़त, तन्कीब, और कावन निजाई शामिज है। तुबस्ण साहब के दफ्टर में गया, तुबस्ण सामिले, उन्होंने इतना प्यार किया, इतना बेर्बादी की कि मेरे पास रफादी, तो यह जो हमें पज़ साथ क्या अच्छा आपको बनाएगा, साथ क्या अच्छा उदान होती है। किसा आओं ही जमाने से न कहते रहना, किसा आओं ही जमाने से न कहते रहना, कुम जरावत की आवास भी सुनते रहना, कुम जरावत की आवास भी सुनते रहना, क्यां हो, आपकी ताल नहीं आदी, क्या आदी, तो मैं पानी हैं को चाह मिन का मस्ला है कुछी नहीं होता, क्या पको, पुछी रहना, कुछी रहना, अपने हसास की आतश में, सुनके के वहना, तेंक यू मैं यही इसास मेरे लिए इसाद है और अपने हिसास के आतश में सुनते के रहना होशी और जोशी के मापेल चलके ते रहना होशी और जोशी के मापेल चलके ते रहना मैं यही इसाद है मैं यही इसाद है मेरे जजबात का तुम पास करो यान करो मेरे जजबात का तुम पास करो यान करो मेरे जजबात का तुम पास करो यान करो मेरे जबात का तुम पास करो यान करो यान करो तुम पास करो यान करो मेरे जबात करो यान करो अपास करो यान करो कर अपनाने के लूँ श्रब तन्हाई मेधी परेके तरपनाने के लूँ मन जब सामने आजाए तहसे ते रहना मन जब सामने आजाए तहसे ते रहना अजीशे, माशाब क्या घर्जी तुझे को तब सामने किसी परवाने से क्या घर्जी तुझे को तब सामने किसी परवाने से तो मुसाफिर है तेरा काम किसी परवाने से तुझे तुमसाफिर है तेरा काम है चलते है रहना कि साइगा हूं ही जमने से न कहते है रहना इल्मी और्पी तखलीकात की विजियाई इल्मी और्पी हमकों में इसकदर है कि आपको बताया गया कि चार तहकी कि मगाला जारत इनकी तखलीकात पर लिखे जाते हैं और हमारे लिए रिफाई इनिवर्स्टी रिफाई इनिवर्स्टी वैसलवाद कैंपस का यह जात है कि इनकी नजब और नसद पर दो एम्फल के तीसिस हो चुकी हैं और मेरे लिए यह बाईस जादव है कि मैं इस तीसिस का सुपरवाईजर में हूँ और आज इन को इनकी को बियर कुछ खिटमत में पेश करने का एजाज हसिर रहा हुआ है कर दो कर दो हुआ हैं ना है की सामने है अच्छा अच्छा हो जितना संदिल हो जितना तान्य करने वादा हो इश्ड का मजा उतना ज्यादा है तो अगर यहां पे हलात मुश्कल है तो फिर यहां जीने का मज़ा भी जो है वो यहीं पही है तो हलात यहां पे मुश्कल हो वहां पे जिन्दीश गरना एक फान देगा तो असड़र अली तुबस्ण साब की इस किताब पे बहुत से बाते हो सकती है उनकी गजल के उनकी नसल के बहुत से मौजबात है अगर उनको फर्दन फर्दन डिसक्स किया जाए तो बहुत सा वक्त लग जाएगा लेकर मैं एक शेर जो है उनकी गजल करना चाहता हूँ कि देखना तक्रीर की लज़त के जो उसने कहा मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है तो ये बातें जो हैं वो इस दोर में जहां पर बात हो रही है दैशत गर्दी की तक्रीब कारी की वहाँ पर अगर कोई मुझे से पूछे कि आपके लोग कैसे हैं मुलके तो मैसकर अली तबस्साथ वो एक आवं की सिंपल के तौर पेश कर सकता हूं कि ये दर्वेश सब्साथ ही है ये सबसे महबत करना हमें सिखा रहा है और ये महबत की शायरी कर रहा है तो इस हावाले से बहुत कम देखा गया है कि इतनी कुलाइटनेस एतनी आजजी इतनी दर्वेशी किसी शायर के अंदर मुआजूगोथ हो जो असरगे अली तबस्साहब की शायरी में हमें नजर आई है श्यासत का अनुसरत भी शामिल है नदीन असरगे जान्द साहिख कि सूल के तो मैं असकर अलिय तबस्व साहब को इस खुब्सूरण शेरी तख्रीग पर मुबार्थ बात पेश करता हूँ 1888 में आदिश एहसास से जो सफर शुरू हुआ वो आज इनकी कुल लियाद और उसकी तक्रीब रुनमाई की सुरत में जबूर वजीर है तो मैं अधियात अभी क्वेश करते हूए उन्हें आप से इजाज़त चाहूंगा हर शेक्स शायर तो नहीं होता है लेकिन शायराना दूरूर होता है शायर परने की यह कुछ और करना परता है शायरी को बक्त लेना होता है कभी शायरों के साथ लेना परता है और कभी शायरों के बस्र करें असकादली तबस्र के किसी शेयरों परापने है यही के मौजवाद है और हमारी सब्मूरत नहीं है जो उनकी शायरी में जा दे है अच्छन ट्रेडर्स अब घर सजाएं अपनी मर्जी से फैसलाबाद का सबसे बड़ा ट्रेडिंग सेंटर जहां आपको मिलें मौल्टी फोम की सबसे ज्यादा वराइटी मौल्टी स्लीब मैटर्सेज मौल्टी फोम फ्लैक्स मौल्टी आर्थो मौल्टी कूल जैल स्प्रिंग मैटर्सेज Master Celeste Paces, Master Celeste Bravo, Master Celeste Gold Plus, we deal with all kind of mattresses, unique variety of Sofa Combat, Master Multi Furniture, special offer for our customer for limited time, two pillow free along with all kind of mattresses, H&T Traders, Address, Amin Town, Near Kashmir Oil Mills, Opposite Circle Club, Faislabad, Call 0323-6669-291, 0321-655-0729, 041-8751-877. जिनको मैं जाती तोर को बहुत पसंद करता हूँ, सियासरदानों नदीम अफसलेच चांद साहब जैसे लोग जो हैं, वो जहां में जोते हैं, वो अपने नजरियात का पच्चाब रखते हैं, और अपनी जिन्दगी जो है, अपने नजरियात के मताबत करते हैं, मैं इतना पसंद करता हूँ कि वैसियत सदर ग्रेस क्लब मेरी बाड़ी को गिला है कि मैं क्लब में नहीं आता हूँ, और उनका किला बिल्कु तरुस्त है, मैं बाके जब से बना हूँ, मैं बहुत काम आता हूँ तो, मेरी अपनी बेशा बनाना मस्रूफियत 24 हेंदे का प्रंटेंट देना, तो, आज सब कुछ छोड़ चाड़के, ये मैं असकर अली तबस्त साब की खिद्मत में हादल हुआ हूँ, क्योंकि उनकी किताब में, मैंने बड़ी में ही हुई, मुझे अभी भी बिल्दी रस्तिक मैंने एक तो, घजले और बजले देखी, तो वो जैसे कहते के देर में से इंदाना ही दोने तो आपको अधादा हो जाता है कि उसमें है गया, कुछ लोगों की तखरीब से वो जल्म हुआ है, लफजों में जियां सारा बता देना है मुश्किल, कुछ देर जरा और संभल एदिले बेता, कुछ देर जरा और संभल एदिले बेता, तूफान में लंकर को इठा देना है मुश्किल, दोशे रगी, फॉलाग जो पिगले भी तो है आपका दर्या, फॉलाग जो पिगले भी तो है आपका दर्या, फॉलाग को अगमून बना देना है मुश्किल, वालाद को अगमून बना देना है मुश्किल और इस शेयर पे मुझे लगा कि ये चंद साथ एंड में अपने तो हम तो जहां जहां जहें इस्तमाल कर सकता है वालाद कर दो किताब के साथ कर दो जहां जहां जो फॉप कर दो हों है परक्षिर से मेरे दोस्त हैं, बड़े मुफस। बहुत सारी बाते हैं इनकी उख़ब्द्द्धि के हमाले से हुए। इन्होंने अपनी महदूर सी इजात के अंदर बसल के लिए बहुत सारा काम किया गाँ परक्षिण के लिए मुफस। अगर आपकी दूमानी की खत्व हुए। मुझे तुर्की में और मुझे लुम्र कुछ बुखारा में वो लोग चाहँ हैं यो अपने माँ अपके कजबें भी कबलों के पढ़ सकते हैं उन्हें वो दो वानी हैं तो इतनी टेरी के साथ दुमान खतम हो नहीं है अधमान खतम होएं तो में इसकता है एक साहँ एकसाब के किताब की किताब के किताब E StrengthThItwI का कुछ दिया है मिनलते ही उन्हों के बाहर होगो लिए था Automat है में श्री बाहर होगे दूमान खतम होगी है और इतना इतला प्ड़का ही, कि अधर में पता है कि आजमत्या ने का ता कर मैं नित्ता को मुद्भ द्स हमें प्कित में आपसर श्रया से काम रहा है अगर अपका बच्छा आपकर नामड़ी सिक्सा को Сब्रूर कहां पर हम zost Kundal Smrt टालीम है यह हमारी जबान भी मांपिषी का तो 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 क्या प्राद इता इतनी बड़ी है कि तालीम सुरूर के जढरे हैं वेस्ट रहे हैं कि वही क्षा रिखति नहीं तो तक यह मैं परेंग तक कि अब बहुत दोई अब ज़्द्रेश नाब सब्सक्राइब म हम अतर जयंञ तन हम दुबना चाहब। और दोर्सेर को हमसाधी हर्काय हरु गॉब?? जाओं के तौना उक्ति भरद वहाद के महां के साफीे दोस्ट , मेरे दोस्त , मैं सब को स्लाम पेश करता हूं, गार क्यान का शुपी अदा करता हूं बाते हैं तो बहुत सी हो चुकी, शेयर भी बहुत मेरे बारे में सनाए जाता हूं कि कमंद भी, नात भी, घजलें भी तो मैं ज्यादा तो नहीं मैं भोलना जाता लेकर कुछ ना कुछ मेरी खाश है कि मैं आपको जोर अपरी जबान से सनाए कर जाओ, तो ये घजल के चांदा शाओ मैं अशकों में खाव अकटे करता हूं मोती जिरे आव अकटे करता हूं खाली जेब भटे कपड़े और खाली बेड़ जीने के आदाव अकटे करता हूं एक यही तो फरक है मुझ में और उस में वो पैसे मैं खाव अकटे करता हूं एक यही तो फरक है उस में और मुझ में वो पैसे में खाव अकटे करता हूं इतनी जल्दी एक हो जाके हो तुम करता हूं उसको पुर्शी से रखाने के लिए एक वर्ज अबल जानकर तरते हो तकरीब कारी रात दिन अंगनत जाने दुआ देते हुत्म तुम में है बस एक कदर मुस्तरिक हुत्मराने वक्त से रखना मुगाड़ यूनी मंदर से रखे वो हुत्मरा एक नए अरवान से मश्गूल हो जाते हो तुम और फिर आफिर प्राने खेल में अपनी अपनी डफ्लियां लेकर सभी रागनी में महब हो जाते हो तुम तुम बोलते हो अपनी अपनी बोलियां कुछ इदर और कुछ उदर रोज बनती हैं विगड़ती हैं तुमारी डफ्लियां कौम के एली डलो मस्थ करके अपनी ही तस्वीर को कौम को पायूस कर देते हो तुम काश तुम अपने वतन के वास्ते भी मुतुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कभी मेरे दरपाप जो आका खड़ी थी, बहुत खट खटाया तदावस्रे मेरा, कई बार वो दीरे धीरे से बोली, अरे अपने अंदर की कुंडी तो कोलो, कई बार वो दीरे धीरे से बोली, अरे अपने अंदर की कुंडी तो कोलो, जो बूचा तो बोली जो आनी हुटेरी, जो पुझा तो बॉली जो आनी हूं तेरी मैं परशाई हूं जिन्दगानी की तेरी कहा मैंने मुझको तो फुर्सत नहीं है कहा मैंने मुझको तो फुर्सत नहीं है कि मैं जिन्दगी के जमीलों में गुंगा हूं आपकासी साथ की हमर में मैं क्या सोचता हूँ जो सेट और अब मतथौबाद मैं सोचता हूँ आकासी में सन भी गुज़ने लगा है तो जो ताज मैं ही कटी विमर सारी जमाने की पैकार इतनी कड़ी थी कि हस्ती ही अपनी मटा दी थी मैंने कि कौंपल ही दिल की जिला दी थी बहने वनाबे खबर अपने सुगतों जयां से भात ही या है बाद गुंबत में बैठा नजाने फ़लाओं में क्या दोगता हो। नजाने अंदेलों में क्या डोगता हूँ। यह नए रंगी ये सिन्ध़ी भी ज़ड़ी है हौग लायलबर में 1960 को मुझे पाकसाब बना तर्ट जहां शौक दुबा गी अधर चे मियना जो जनम बारी जगा है वो मश्की पाकसाब पंजाब मुश्याबपत गी लेकिन लायल पर भी जब मैंने लायलबर में अपना वक्त गजारा जहां मैंने अपनी जिंद्गी के और आज बहुत असे बाद में उन इशादों को ताजा का ना हूँ इसकी बज़त यह हैं कि मेरे दोस्ते हैं टीवी चैनल वाले उनों ने में यह घंटी की फिल्म मिनाई है तो वो मुद्वे मुझे फिल्दा रहा जहां जहां मैंने अपनी जिन्द्गी के वक्त फजारे थी जहां मैं मुट्रालिय कहता था शक्कों वार वार फार चेका मेरा खारी सक्ट रोती थी तो यह नद्ब है मुझे लेल पुट दे दो वैसे का वैसे वो काफी वो कैफे वो जंडे की चाय वो नावल्डी रीगल नशाक और नादब वो ही केंटा दा वो ही बाबार आठो जहां दूद खालस था वाटा था सस्का थी अन्य की रोटी तौनी की चाय वो जहने नंसलसल जहां सों से लंगे वो इम्नु का बठा जैंडर की बठा काम करताता वो का शीशिव का शाय इस्वाय काले की सामने शीशिव का बठाता वहां भुटे पेचा करता है भूध बुबुन का वोही कॉम्पनी वाफ बिजरी का घंबा मैं कमपनी बाग मैं साथ कर बैठ के बढ़ता था और विजली की खंबा नीचे बैठ कर राद जाप के दो बज तक मैं मकारा करता था वो विजली का खंबा वो वो इप खंबा वो फर्गत की चाओं गरी लू बर्बर वो ही दोभीगाट और वह मेरा कालیج वो गपे, वो जिन्दा दिली, वो मेशागल द्यार्द मुझी साब आप शेयर करेंगे वो गपे, वो जिन्दा दिली, वो मेशागल वो वज में अजब, शायी की मौफ़, वो वह सुम वाहस कताबों की दुनिया मेरे अजीन परफेसर थे किरामत सेंजाफरी, मिर्शा मनवर, ताज ममद ख्याल, इफ्टखार मचिष्टी, तर लिके बोवेंसों मुआस, किताबों की दुनिया, किरामत, मनवर, ख्याल और चिष्टी, बहुत से मेरे पीरो मुश्च जहां से, जहां मैंने तैजीब, आदाब सीखे, जहां मेरे दिल क तो सुकूम मिल गया था, मैं लेजेंड हूँ तो मुझे करता हुआ वापस, दोजार पांच में सौसाला चश्रक बनाया गया था, जब जहां तो लैलपर की इंतजामियां थी, गुवर्मेंट इंतजामियां थी, उन्होंने मुझे लेजेंड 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 अफ ल सामाबाद और कराची में हैं नहीं, फैसलाबाद में भी होते हैं, इस अवाले से छोटे शहरों की तरफ भी दोर्जों की ज़रूत है, खुदा मारूं छोटे शहरों में कैसा कैसा शाहकार अजब शाया होने से रह जाता है, और अलबारी में बन लोगा, तुम्नामी के दौबत बंदों के शहरों फैसलाबाद में तो शायर और अधी इस चतर नज़र दाज दोएं के इन्हें किसी ने आपस में मिल बैठने के लिए लाइल पर टी होस तक नहीं बनाके दिया, कमिशनर और डिप्टी कमिशनर फैसलाबाद हर साथ अर्पर का खर्च करते हैं, व यहां मेरे शायद दोस्त बैटे हैं, यह साफी दोस्त बैटे हैं, मकामी फवारा के मारकर बैटे हैं, मैं उनकी तज़गानी करते हुए, मैं खुझ भी साफी हूँ, और शायर भी हूँ, तो मैं यह अन्ज़ करना चाहता हूँ, कि चांग साब नर्सरी सबस्ब होगी, तो ताहन की पैदावार होगी, प्रेंट पीडिया हैं कि नर्सरी, मकामी फवारा टो्टे हैं, नर्सरी सबस्ब़ज होगी, तो दाहन की पैदावार भी होगी, मकामी फवार State लुगानी कौम की बेरास और मुफप के सिकृत को दृआर भाइच, यह किसी को बिल है, आर्ना उन कि व्लेड मेरे मीडियाफोर्स हैं। ये मकामी हीडियुश्य को अजारा करने में बारपूट इसालता करते हैं। फैसलबाद प्रेशकलाब में इनी फ़वारों के काक्रणों से रोनेक है। मेरी गुजारिश है कि अमीद है मुझे आप जीर आदम के तद्वाँ है आप हमारे यह ऐसास आप उन तक पहुंचोएंगे मैं नखास करता हूँ कि फैसलाबाद के अलाकाई खबारात के लिए प्रेस कलब और आर्ट कोसर के तर्सपा अडीटर कोसर भूस्ट मी तब्यूर किया देए प्रेंट मीडिया में अलाका ये खबारात बहुत बड़ी कोड़त हैं वजीर आदम अमरांगा इंप जरा शुक्त का हाथ रखेंगे तो बहुत बल्ला होगा सोशल मीडिया अपनी जिगा मगर यह हकीकत है कि आद भी 60% लोग अख़वार बढ़ते हैं जदीम अवसर हैं तो अमरांगा के लिए हमारी महबुते लेका जाएं उन्हें बताएं कि सब ठीक हो जाएगा बस दरब मांगाई पर किंट्रोर कर देंगे मैं अमरांगा के नाव मैंने इसम लेकी थी उस वक्त मैं दो शियर आपकी नदर करता हूं बहुत सके तजी शियर में अमरांगा पाक की अधा सिखात हूं मांगो ख़दा से रात तेरी से लाम दी इमरांगा तेरी महब्बत में चाख इसका एक मुणफरेद नाम है जिसको डाक्टर रियास मजीद साब कहते हैं कासरबाद ही नहीं बलके पंजाब का बलके पाकिस्तान का नाम है जिस किताब के बारे में वो अपनी अच्छी राहे रखें उसको किसी सहनत की ज़रूरत नहीं होती है जहां तक मेरा जुनाद असरत अबसू साथ से तालुक है मैं अक्सर कहता हूं कि ये जो स्यादाब बेग साथ हैं इनकी जुम्ला कोड़ियों में जो मुझे ज्यादा नुमाया को भी नजर आती है वो ये है कि ये लोगों में कनेक्टिवटी काइब कर वाते हैं यानी तरह साल पहले इनों मेरा एक दफार इन से राफ़ा करवाया इनकी और मेरी मुलाकात हुई तो पहली मुलाकात में ही मुझे इसास हो गया था कि असकर तबस्तन वो शखस है जो अपने माधी को याद करता है लेकि उनके हां नाउमीदी और मायूसी नदर नहीं आती वो पा हम सर्मिन्दा हैं लेकर हमारे जैनों पर दस्तक देते हैं और पाई मुर्दा दिलों में ला इला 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 के नारा से तरोड तास्की पैदा करने की सही करते हैं स्ब्सक्राइबाबए अृंक्राइब एला करें ला इला इला कiden मट्री amoranga करねं लेकर फंक्रे करेंवे स्ब्सक्राइबास हैं रहिं अ्छ्छी टीण बस्ते ही मुर्टार अपनिश्ट काड़ हैं धन्युम्त बस्क्राइब श्र क्लब फैसलबाद, कॉल 0323-6669-291-0321-655-0729-041-8751-877 बिस्मिल्ला एक्मार नहीं, आज की तक्रीब के दुलाब जनाब असकर अलिक तबस्थन साथ, सदर्ड प्रैस कलाब जनाब डोगर साथ, खालिस साथ, मौज अजीने, फैसलाबाद, इल्मो अदद के शेहनशाह बैठे हुए हैं, मैं तो एक साले बिल्मो सियास्त का छोटा सा, लेकिन जिकीन जानी है, बड़ी खुशी हुई, इस किसम की मैफलों में बैठने को तरस गय थे, जो कभी कभी आप तो नायाब हो गई हैं, मिलती नहीं हैं, हर वकत मुनाफ़ताना, खुदगर्जाना, दर्बागाना, मैफलों में बैठ बैठ के उखता गएं, तो ये किसी शायर के पास, ये किसी एल एल्म के पास बैठना, ये किसी किसी को सादत नसीब होती है, मैंने कोई किताब इतनी ज्यादा नहीं पड़ी थी, जब तमस्थम साब मेरे पास तश्रीफ लाय तो नहीं हुकम किया, तो मैंने का मैं जरूर आउँगा, क्योंकि ये बिसाथी के साथ जब मेरे आफिस गया है, मेरे गजीज के साथ, तो मैंने का मैं इंकार नहीं करूंगा, जरूर आउँगा, और मुझे इन्होंने शर्फ बक्षा, अब मैं कोई इतना पड़ा लिखा तो नहीं हूँ, कोई इतना किताबी भी नहीं हूँ, लेकिन लोगों को बड़ा पड़ा है, लोगों को पढ़ने की आदत भी है, लोगों को पढ़के सीखा भी है, और अभी भी सीखते हैं, तो इस किताब में यगीनन बहुत सारी चीज़ीं होगी, लेकिन मुझे एक किताब से बावी एक्तर अलित बस्सम पसांद आया, जो मेरे सोच के या मेरी जेन को जो चीज़ पसंदा है, मैं उसी के उपर ही बियान करूगा, जो मौशरे का एक बावी है, लेकिन उसके अंदर प्यार भी बाटता है, जो हालात का बावी है, लेकिन प्यार भी बाटता है, जो एक सोशिलिस्ट है, लेकिन कोई सोशिलिजम क का परचार भी नहीं करता जो मजब से आरी भी नहीं है लेकिन मजब का परचार भी करता है और लेकर कोई इतना मौलवी भी नहीं है जो एक अच्छा लिखा रही है लेकन दरवारी भी नहीं है तो मैं इस सवाले से मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी जिस अरब परफेसर सा आप में कहा कि किताबे नायाब होगी हैं, जबान नायाब होगी हैं, जिकीनन ये हमारे वाश्रे में एक कार्पॉरिट कल्चर होगी है, कार्पॉरिट कल्चर से मुराद कोई ये नी होता, कि सिर्फ जो दौलत कमाने वाले हैं, उनको कार्पॉरिट, कार्पॉरिट मैं उनको कहता हूँ जो दौलत पैसे के बल्बोते पे हर चीज खरीदने के आदी हो जाए खावो जेन खरीदें खावो जमीर खरीदें खावो किताब खरीदें खावो इनसान का जिसम खरीदें खावो सोच खरीदें वो आदी होते हैं और उनका कोई देस नहीं होता है उनको मुनाफ़ चाहिए होता है मुनाफ़ जहां से भी मिले वो वहां इंड्रेस्ट करते हैं जहां से मुनाफ़ नहीं मिलता वहां उनकी बहुत जयती होते हैं तो उनका कोई वतन नहीं होता मैं उसको कार्पूरिट कैता हूँ और येकीनन मैं उसका बावी ये और मैं समझता हूँ कि इस मौशरे में हल भी उसी किरता है जब आप उस कल्चर के बावी लिख लें ये लिएदा बात है को कोई कोई कहता है वो जमाने का एक शेर है ना कि मेरा हुसाइन अभी कर्बला नहीं पहुचा मैं हुर हूँ परलेक्ष करे यजीद में यह लोग सोचते हैं होते कहीं भी है लेकि उनकी आपनी एक सोच होती है तो मैं उस सवाले से मैं समयता हूँ कि इस किसम के लिखारी इस किसम के लोग हमारे लिए नायाब है बज़ किसमती से हमारी हकूंतों ने इन के उपर कुछ दिहान नहीं दिया और मैं यकीन प्रोफेसर साब आपका पेगाम वजीर आज़म साब तक पहुचाऊंगा जरूर पहुचाऊंगा क्योंकि जहां तक खिबाराद के शिराद का तल्लक है तो उस गोरफ दंदा में तो मैं ना पढ़ा हूँ ना मैं पढ़ सकता हूँ क्योंकि मैंने अपनी आँखों से वो देखा कि वो कितना बड़ा फराड होता है तो मैं उसकी तो माज़रत चाहता हूँ लेकन जो शायरों अधीबों की लिए छोटे शायरों से बड़े शायरों तक जो एक अकूमत को रियासत जिस तरह माँ की तरह होती है ना माँ की तरह संबालना चाहिए उसके लिए जरूर मैं आपका पैगाम पुचा हूँ कि रियासत की तरह माँ की तरह आपने शैरों और दीबों लिखारियों को प्रोफेसरों को संभालना चाहे यकीनन उसके लिए मैं आपको मायूस नहीं करूँ बाकी मैं फैसलाबाद के आपने ये भी एक पेगाम दिया कि महंगाई महंगाई यकीनन है इसमें कोई शक नहीं लेकिन इस महंगाई में ये भी देखें के महंगाई है अब मैं वो रोना रोता रहूं कि पिछली एकूमते हैं पिछली गूमते हैं मैं मन ऐसल कौम हमारा एटिचूडी वो स्टाकियों वाला है हम कभी हमने ये यह नि सोचा रम्जान आता है तो चीजें महंगी होती है पूरी दुन्या में जाए क्रिस्बस आती है नहीं भी अले कि यह शख पिछली ब्रकलत है लेकं जब रम्जान आता है तो बल्यक मार्केटिंग बढ़ जाती है हम रोजे भी रखते हैं हम इतकाफ भी बैठते हैं अमरे पे भी जाते हैं लेकन हम नास्टाकिस्ट की नफी करते हैं यही मैं समयत हूँ कि इस की उपर भी यकीनन आप दानिशवरों का दानिशवर जब कौम के पास रा दिखाने बाले दानिशवर होते हैं स्यास्टानों के रोल माडल भी दानिश्वार होते हैं बज किसमती से इस मुल्क में दानिश्वार बिल्कुल नापैद हो रहे हैं और उन दानिश्वारों की आप जैसों की जरूरत है कि आप रहा दिखाएं इंशाला ताला मायूसी बिलकुल होनी भी नी चाहिए और आपकी किताब पढ़ के तो मायूसी खतम होती है और मैं समझता हूँ कि यकीनन मैं खुद पाक टी हाॉस में बैठता रहा हूँ और मैं समझता हूँ कि लायल पूर टी हाॉस होना चाहिए और इसके लिए मैं जरूर वजिर आजम माफिस का इस्तमाल करके आपकी मदद जरूर करूगा और इंशाला ताला पुशिश करेंगे लायल पूर टी हाॉस बहालो या बने या इसका कोई तरीका कार बने क्योंकि ये दानिश्वरों भी एक बैटक होती है एक सोच रती है बाकी आपने जो चीज़ें कहीं के टाइम मिलता है आपको वजिर आजम साथ को तो ये शेर सुदा दीजिएगा मौबतों का शेर आपकी जजबात में पहुचा दूँगा लेकर मुझे जब भी वजिर आजम साथ से टाइम मिलता है तो मैं अवाम की बात ही करता हूँ और मैंने कभी अल्ला की फज़ आपके बात का भी महनए नहीं रेडी वाले से लेकर हर वो मझदूर किसान खाओ वो मिल का मझदूर उखा भटे का मझदूर उखा किसी हारी का मझदूर उखा इसकी बात जरूर करते हैं और वजिर आजम उसके लिए सोचते भी है असास प्रोग्राम 200 वर्व से ज्यादा और ये हाॉजिंग स्कीम ये भी लोएस तबके के लिए ये वोई सोच है और मैं समयता हूँ किसी वेलफिर स्टेट के लिए ऐसी चीजों का होना बहुत जरूरी है और इन्शाला ताला एक चीज जो आपने कही है कि महबतें इस मुलक के लिए सब स्यासी क्यादत को कटे होना चाहिए ये मेरी सोच है मेरी सोच के भी ये चीज़ करीब है लेकिन बदकिसमती से यहां अपने अपने एजिंडों पे लोग ज़्यादा चलते है इस मुलक में कौमी सोच की बहुत कमी है और यकीनन नफरतों के बीज बहुत ज़्यादा फिर फैल गए 1988 वाली 90 वाली सियासत दुबारा आ गई है इस मुलक में जो के नहीं आनी चाहिए चीजें इतसाब भी चलता रहना चाहिए साथ-साथ लेकं पाल Inc. डिमोक्रिसी में मिल ज़्गे में सम्chnit हो मैंशत Mेंगाई इस मुलक के जो बसायल है जो इस मुलक के बाड्रस के हमें खत्रा है वो सब चीजें में सम्हें तो प्राइटी होनी चाहिए लेकं आज आज लागा फजल है अफगानस्तान में अमन हो या किशमीर हो वजिर आदम पाकिस्तान अम्राल खान साब की आवाज सुनी जा रही है पूरी दुनिया में और आज पाकिस्तान दूसरे मुमालक में अदम मदाखलत की बन्याद की पालीसी बाला हमल पहरा है यही वो जमाना गया जब हम किसी जहाद की पनीरी हुआ करते थे अब हम किसी के क्राय के कातल नहीं है ना हम बनेगे ना हमारी कौम तियार है जिससरे हम अपने बच्चों को हमने बैकाया मखब के नाम पर उनको तियार किया आज ये मैं समयत हूँ इसमें भी आप दानश्वरों का ख्याल आपका कमाल होना चाहिए कौम को बताएं कि हमने एक डैशनलिजम अपने अंदर उबारना है पहले पाकिस्तान होना चाहिए हमें कोई किसी की जरूरत नहीं है दुनिया का ठेके दार बनने की और इन्शालल ताला आप देखेंगे कि पाकिस्तान के अच्छे अहलात आएंगे मायूसी नहीं है आप्टिमिस्टिक होना चाहिए तो मेरी मैं फिर समझता हूँ कि मेरी आप से आज जो आपकी मैफल में आएं तो यकीन इस शहर में जो लाइलपूर आप कहते हैं वापस आए वो लाइलपूर रुटशायद वापस नहीं आ सकता क्योंकि अब तो यहां एक दौलत बन्दों का राज है जस लाइलपूर को आप डूड़ते हैं उस लाइलपूर मजदूरों का राज होता था तो इन्शाला ताला वो दौर आने वाला है जब फिर वो तबका राज करेगा खलके खुदा राज करेगी मेरा तो इमान है इन्शाला ये जो फून निचोडने वाले गुस बैठ लिए जो इस मुल्क की जड़ो को चोडने वाले जो सारी सियसी जमातों में एक रूलिंग कलब है जो हर तबके में जो इस्टैबलिश्मेंट जुडिश्री इंतजामियां सियसदान से लेकर एक रूलिंग कलब है उनकी कोई पारिटी नहीं होती उन्हें खून चोड़ना होता है वो हर हाल में हकूमत में रहते है और इंशालला ताला वो वक्त आएगा कि वो तबका एक्सपोज होगा खलके खुदा का राज होगा इंशालला बड़ी बड़ी मेरबानी पाकिस्तान जिन्दा अच्छा पर डेपारिट से भाएं के मज़ेसे भीज़ी अब रागी मेरबानी से इंतरों निए वागत आएगा तालज के में इंदा से भीज़ी बड़ी बड़ी में पाकिस्तान जिन्दा निए वागत खुद आप देखते हैं अपने फैनली फैनली का तो कर साथ है और मेरबिस देखते हैं वरना वो माफी ख्लावी मांगे देले कानी इस दोड़ा है और इस दफा बेमारी के टाम पे जोड़ा है इसके बज़ा से इसके बाहते हैं आप यूर्ट विट्ट पेड़ गरता है इखलागी तोर पेड़ा है स्यासते हाई मौरण ग्राउड ही होसे है अप सियासते ही जूर्ट पेड़ा है कि थापत करें कि हम बेमारी पे सियासते ही तो अगर वो इस सहते हैं इसके अगर वो अगर वोसे देमांने है सिए तो मेरे किया उनको भी अपनी अबाम के आसाद है एक सब्सकत बण को कि रांटी के समय ने की है जो फैसलाबाद में उनोंने जसे रहा एक हाकुमत की है, पोजिशन को जसे बहुता है उस वकट को पता है और यहां क्या क्या होता रहा है फैसलाबाद में इस सब्सक्राइब को बता है। क्या में इस सब्सक्राइब करें इस सब्सक्राइब को बता है।